Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं ए एम यू से निकले phd admission notification के बारे में। दोस्तों अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक बहुत ही शानदार central university है। आज हम इस यूनिवर्सिटी से निकले phd admission notification को डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण अपडेट देता हूं जो कि निकल कर अनअकैडमी से। दोस्तों अगर आप भी वर्किंग प्रोफेशनल हैं, यानी कि अगर यदि आप कहीं जॉब वगैरह करते हैं तो आपके लिए अनअकैडमी लेकर आया है UGC net पेपर वन का एक स्पेशल बैच जो कि स्टार्ट हो चुका है नौ अप्रैल दो हज़ार बाईस से। अगर आप चाहें तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और आप UGC net पेपर वन का बेहतरीन प्रिपरेशन कर सकते हैं। और अधिक डिटेल के लिए आपको जाना होगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पे आपको देखने को मिलेगा इसके संबंधित एक लिंक जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे अनअकैडमी का पोर्टल पे। उसके बाद आपसे एक रेफरल कोड मांगा जाएगा। अगर आप रेफरल कोड के तौर पे DK Guru ten use करते हैं तो आपका टोटल फी में दस परसेंट ऑफ कर दिया जाएगा। दोस्तों अगर आप भी वर्किंग प्रोफेशनल हैं और अगर आप वीकेंड स्पेशल बैच ढूंढ रहे हैं तो आपका ये जरूरत को पूरा कर रहा है अनअकैडमी, जहां पे आपको ये तीन टीचर पढ़ाते हुए नजर आ जाएंगे, जहां पे आप ज्वाइन करके बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं UGC net पेपर वन का। और अधिक डिटेल के लिए आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार जरूर विजिट करें, वहां पे आपको लिंक मिल जाएगा। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं उस नोटिफिकेशन का जो निकल कर आया है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। दोस्तों ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है बारह चार दो हज़ार बाईस को। यहाँ पे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं तेरह अप्रैल से लेकर सात मई के बीच। और अगर किसी कारणवश आप इस डेट के बीच आवेदन नहीं कर पाते हैं तो वैसी स्थिति में आप आठ मई दो हज़ार बाईस से लेकर चौदह मई दो हज़ार बाईस के बीच कर सकते हैं एप्लीकेशन, लेकिन आपको तीन सौ रुपीस एक्स्ट्रा पे करना होगा लेट फाइन के तौर पे। यहाँ पे ये साफ कर दिया गया है कि किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसी है, वो आप देख सकते हैं एनेक्सर वन में जाकर के। अब हम लोग सबसे पहले यही देख लेते हैं कि आखिरकार एनेक्सर वन में किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसी दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एनेक्सर वन को हम डाउनलोड कर चुके हैं। कहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूं इस वीडियो के आगे। दोस्तों यहाँ पे ये साफ किया गया है कि किस सब्जेक्ट से कितना वैकेंसी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं agriculture, economics and business management से टोटल यहाँ पे तीन वैकेंसी है जो कि जनरल कैटेगरी के लिए रखा गया है।
इसी तरीके से आप यहाँ पे कुछ और सब्जेक्ट का नाम देख सकते हैं और उसके सामने आप यहाँ पे वैकेंसी देख सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट्स का, और फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में यहाँ पे आप डिपार्टमेंट का नाम देख सकते हैं, यहाँ पे आप सब्जेक्ट का नाम देख सकते हैं और यहाँ पे आप टोटल वैकेंसी देख सकते हैं। दोस्तों सभी विषयों से लगभग लगभग ठीक ठाक वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कॉमर्स से कुल मिलाकर सोलह वैकेंसी है जनरल के लिए, तीन वैकेंसी है पी डब्ल्यू डी के लिए। उसी तरीके से आप जैसे जैसे नीचे चलते जाएंगे आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स का नाम और उसमें कितना वैकेंसी निकलकर सामने आया है वो सभी कुछ आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों इन सभी सब्जेक्ट्स को एक एक करके डिटेल में डिस्कस कर पाना इस वीडियो में पॉसिबल नहीं है, इसीलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां से आप इस पी डी एफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको आना होगा ए एम यू का ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि है A M U controller exams dot com. दोस्तों इस वेबसाइट को जैसे ही आप टाइप कर सर्च करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक इंटरफेस खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा notice for admission to P H D programme दो हज़ार इक्कीस बाईस। इसके ऊपर क्लिक करके आप उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एडमिशन, इसके ऊपर आपको सीधे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा phd, इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे कुछ लिंक ओपन हो जाएगा जहां पे आप देख पाओगे वैकेंसी फॉर phd. इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे आप उस वैकेंसी वाला पी डी एफ को ओपन कर लोगे जो कि है एनेक्सर वन, और यहां से आप अपना सब्जेक्ट का वैकेंसी को आसानी से देख सकते हैं। अगर इस यूनिवर्सिटी का phd रेगुलेशन पढ़ना है तो आप इस लिंक के थ्रू पढ़ सकते हैं, ऑर्डिनेंस पढ़ना है तो इस लिंक के थ्रू पढ़ सकते हैं, और अगर आपको जानना है कि यहाँ का एंट्रेंस टेस्ट कैसे होगा और क्या होगा सिलेबस तो उसके लिए आप यहां से पढ़ सकते हैं। आपको बता दें वैसे सभी स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं जो कि पी जी पास हैं। तो अगर आप पी जी पास हैं तो आप एक अच्छे विश्वविद्यालय से phd कीजिए और आपके लिए ए एम यू से बेहतर बहुत ही कम विश्वविद्यालय भारत में मिलेगा, क्योंकि ये भी एक बहुत ही शानदार यूनिवर्सिटी है। तो इस तरीके के अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। Thank you, thank you very much. आप देख रहे थे Dkguru Tutorial.